गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। छोटी दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएँ आप सबको। Welcome to my channel. तो चलिए ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। और ये जो ब्लॉग है ये छोटी दिवाली का है। अभी मॉर्निंग के साढ़े दस बज रहे हैं। हस्बैंड ड्यूटी जा चुके हैं, ब्रेकफास्ट वगैरह का काम सब कुछ हो चुका है। और साइड में ना मैंने चीकू का दूध रख दिया है बॉईल करने के लिए। दिवाली के दिन ज़्यादा बर्डन ना हो इसके लिए मैं आज ही जो मुझे पूजा में यूज़ करने वाले मेरे बर्तन हैं और जो जैसे कि मैं पूजा में ना जो मेरे पास चांदी के बर्तन हैं जो मेरे शादी के हैं और ये पीतल के भी अधिकतर शादी के ही हैं और कुछ चीज़ें मैंने खुद से भी बाय की हैं। तो पीतल के बर्तन तो मुझे पीजा पूजा में यूज़ आते हैं, तो इसीलिए ना मैं इन्हें आज ही clean कर दे रही हूँ। इसीलिए मैंने ना ब्रेकफास्ट वगैरह सब कुछ करने के बाद किचन को अच्छे से clean कर लिया था, सिंक वगैरह को धुल लिया था और स्लैब वगैरह को खाली करके। तो इससे क्या होगा, सब कुछ साफ़ रहेगा ना, तो हम आराम से अपनी पूजा के सारे बर्तनों को धुल लेंगे। पूजा के बर्तन मैं आज ही धुल ले रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा भी हो जाते हैं और दिवाली के दिन तो हमें ना चाहते हुए भी टाइम बहुत कम मिलता है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें करनी रहती हैं, खाना, झाड़ू पोछा, मॉर्निंग की पूजा, फिर शाम की पूजा के लिए तो अधिकतर हमें तैयारी वगैरह करना पड़ता है। तो इसके लिए ना, इसीलिए मैं एक दिन पहले ही ये सब कर लेती हूँ ताकि इन सब चीज़ों का बर्डन ना पड़े उस दिन। अब ये सारे बर्तन पीतल वाले मेरे धुल गए हैं जो कि मैं पूजा में यूज़ करूँगी। और इसके लिए मैं पीताम्बरी का ही यूज़ करती हूँ, पीताम्बरी पाउडर। मैं कोई होममेड पाउडर वगैरह नहीं बनाती हूँ। इसी के हेल्प से ना मैं अपने पीतल के सारे बर्तनों को clean करती हूँ। बहुत अच्छे से clean हो जाता है, बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं पड़ती है। तो इसको ना मैं, जैसे मेरा विम बार आता है ना, तो उस, उसका एक न्यू डब्बा यूज़ किया हुआ नहीं, न्यू डब्बे में ही मैं पीताम्बरी पाउडर भर के और अपने आरओ के ऊपर ही रख देती हूँ। इससे क्या होता है, आराम से मुझे लेने में इजी पड़ता है क्योंकि भले हम इतने सारे बर्तन डेली यूज़ ना करें, लेकिन पूजा के डेली वे जो यूज़ करते हैं ना, उनको तो हमें बराबर ही clean करना रहता है, इसीलिए मैं ऊपर ही रखती हूँ। और तो सारे बर्तन मेरे धुल चुके हैं पीतल वाले, और जो चांदी के बर्तन मैंने बॉईल करने के लिए रखा था, इस पानी में मैंने डिटर्जेंट पाउडर और चाय पत्ती का डेढ़ चम्मच चाय पत्ती डाल दी थी और अपने चांदी वाले बर्तन डाल दिए थे और 20 मिनट के लिए इन्हें बॉईल करने के लिए छोड़ दिया था।
इससे क्या होता है ना, चांदी जो होती है ना, बहुत अच्छे से साफ़ हो जाती है। वैसे तो इन बर्तनों का यूज़ मैं सिर्फ़ दिवाली के टाइम ही करती हूँ, क्योंकि मुझे पूजा में इन बर्तनों को चढ़ाना भी होता है। क्योंकि दिवाली में, दिवाली की ऐसी एक पूजा होती है कि लक्ष्मी पूजा में हमें, हमारे पास जो भी चांदी के या सोने के होते हैं बर्तन या फिर ज्वेलरी वगैरह आप चढ़ाना चाहो तो चढ़ा सकते हो। तो इसीलिए मैं अपने चांदी के बर्तन हर साल ही चढ़ाती हूँ। तो वही मैं clean कर रही थी कि इन्हें भी clean करके रख दूँगी। फिर जब थोड़ी देर इसका पानी वगैरह हट जाएगा ना, फिर एक कॉटन के कपड़े की हेल्प से इन सबको पोंछ के मैं अच्छे से रख दूँगी, ताकि इन सारी चीज़ों को कल सिर्फ मुझे यूज़ करना रहे, साफ़ करने का कोई झंझट ना रहे। और चांदी के बर्तन में ना मेरे पास एक ग्लास, प्लेट, कटोरी, सुपारी, पान का पत्ता, एक चम्मच है और दो चांदी के पुराने वाले सिक्के हैं। देखिए कितने अच्छे से मेरे सारे ही बर्तन चमक गए हैं। ये सारे बर्तन बहुत अच्छे से चमक जाता है और आज ये सारे काम हो जाते हैं ना तो फिर दिवाली वाले दिन हमें कोई भी बर्तन वगैरह clean करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये सारे बर्तन थोड़ी देर मैं यहीं रहने दूँगी, पानी जब थोड़ा इसका गिर जाएगा तब मैं इन्हें अच्छे से एक कॉटन कपड़े से clean करके इन सारे बर्तनों को रख दूँगी। फिर मुझे अब इन्हें मैं डायरेक्ट कल पूजा में यूज़ करूँगी, ये सारे ही बर्तन मुझे यूज़ में आएंगे। और ये जो मैं आपको दिया दिखा रही हूँ ना, मार्केट से ख़रीदने से अच्छा है कि घर पे ही आप बना लें। इससे क्या होगा ना, कोई भी मिलावट नहीं रहेगा। ये वैसे मैंने पूजा के लिए नहीं, डेकोर के लिए होममेड ही घर पे बनाया है। घी, कपूर और एक मोमबत्ती की हेल्प से मेल्ट करके मैंने इसे मिट्टी के दिए में ही जमा दिया है और उसे मैं डेकोर के लिए यूज़ करूँगी, पूजा के लिए नहीं यूज़ करूँगी। पूजा के लिए मैं कोई भी मार्केट की चीज़ें नहीं यूज़ करती हूँ दिए वगैरह का, मैं नॉर्मल ही घर का घी और बाती का यूज़ करती हूँ और आरती के लिए कपूर का यूज़ करती हूँ। फिर ना मेरा ये जो टेबल है, चीकू की वजह से मैं अंदर नहीं रखती हूँ, लेकिन दिवाली के दिन थोड़ा अच्छा लगेगा घर में डेकोरेशन के लिए, तो ये मेरा रह गया था। तो क्या होता है ना बाहर आ, वैसे तो मैंने इसे साफ़ किया था, लेकिन बाहर इतना डस्ट होता है ना कि ये गंदा हो ही जाता है, तो उसे भी मैंने आज clean कर दिया हाथों हाथ। और मेरा जो ये मंदिर था ना, इसे मैंने नवरात्रि से पहले बहुत अच्छे से clean किया था विम लिक्विड की हेल्प से, तो इसे आज मैं वैसे clean नहीं कर रही हूँ, सिर्फ पानी से ही इसे मैं धुल दूँगी। और ये मंदिर मेरा वुड का है और बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है, वाइट है लेकिन फिर भी बहुत अच्छे से इसमें कोई दाग वगैरह नहीं रहता है, क्योंकि दिया तो मैं थोड़ा बाहर ही रखती हूँ। और नवरात्रि से पहले मैंने इसकी एकदम डीप क्लीनिंग की थी अच्छे से, तो बस आज इसकी पानी से ही सफाई कर दी है और मंदिर भी मेरा clean हो चुका, टेबल वगैरह सूख जाएगा, फिर मैं उसका कल यूज़ करूँगी।
और ये जो धनतेरस के दिन मैं मिट्टी के दिए लाई थी ना, इसे मैंने रात में ही पानी में भिगो दिया था ताकि ओवरनाइट अच्छे से ये पानी में रह जाए। इससे क्या होता है ना अधिकतर इसमें ऑयल वगैरह नहीं सोखता है अगर हम पानी में डिप करके इसे ओवरनाइट रख देते हैं। तो अब ना इसे मैंने दो तीन पानी से वॉश कर लिया था अच्छे से और फिर इन दिनों को, दियों को एक बास्केट में रख दूँगी ताकि इसके जो पानी है ना ये भी हट जाए। ये सारे छोटे छोटे काम होते हैं जो कि हम एक दो दिन पहले ही करके रख लेते हैं ना तो हमें फेस्टिवल वाले दिन ज़्यादा बर्डन नहीं रहता है। और जिनके घर में छोटे बच्चे हैं, उनको तो अधिकतर ये प्रॉब्लम होती है कि टाइम की बहुत इशू होती है, क्योंकि बच्चे को भी मैनेज करना होता है, उसी के हिसाब से हमें अपने काम को भी मैनेज करना रहता है। तो इसीलिए ना मैं एक दो दिन पहले से ही ये सारी चीज़ें करना स्टार्ट कर देती हूँ, ताकि फेस्टिवल वाले दिन।
देखा फ्रेंड्स, यही मेरी छोटी छोटी तैयारी थी जो कि मैं दिवाली के एक दो दिन पहले से ही करना स्टार्ट कर देती हूँ। इससे क्या होता है ना, मुझे ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ता क्योंकि मेरा बेटा बहुत ही छोटा है तो उसके हिसाब से मुझे अपने कामों को टाइम से मैनेज करना पड़ता है। और फेस्टिवल के दिन तो वैसे भी बहुत सारे काम होते हैं, पहले हमें अपना बच्चा ही देखना होता है, उनका खाना पीना नहाना सब कुछ करने के बाद ही सारे काम हो पाते हैं। इसीलिए मैं ज़्यादातर ट्राई करती हूँ कि एक दो दिन पहले ये जो हमारे काम होते हैं ना, जो कि हम एक दो दिन पहले कर सकते हैं, तो इसे मैं एक दो दिन पहले ही निपटाना पसंद करती हूँ। तो इसीलिए आज मैंने ये सारी चीज़ें कर ली हैं ताकि कल मुझे ये सब ना करना रहे, क्योंकि कल तो वैसे भी हमें रूम को भी क्लीनिंग, मतलब जो भी वही थोड़ी बहुत बेडशीट वगैरह चेंज करना, झाड़ू पोछा, ये तो हमारा डेली का ही काम होता है, लेकिन पूजा वाले दिन कुछ ज़्यादा ही ज़रूरी रहता है। और दिवाली के दिन तो सुबह शाम दोनों ही टाइम हमें करना रहता है, क्योंकि बहुत अच्छे से, और ये एक बड़ी पूजा मानी जाती है, तो इसीलिए मैंने इन सारी चीज़ों को आज ही मैनेज कर लिया है। तो आपको ये मेरा छोटा सा क्लीनिंग वाला वीडियो कैसा लगा, कुछ भी अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe to my channel. अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, इससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलेगा और आप वॉच कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस छोटे से वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, take care and bye bye.